हेलो चैंपियंस, आप सबका हार्दिक स्वागत है यूट्यूब चैनल Priyeshsir Vidhyapeeth के ऊपर। My self Priyesh Patel. D2D के फर्स्ट राउंड का रिजल्ट आ चुका है। अब राउंड 2 में आपको REPORTING कैसे करवाना है, किनको REPORTING करवाना है, किनको नहीं करवाना है, वो सब आपके डाउट्स मैं इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक देखें, कोई भी पार्ट स्किप मत करें। D2D की एडमिशन प्रोसेस और आगे पढ़ने के लिए जो आपके सब्जेक्ट्स आएंगे उसके लिए हमने व्हाट्सअप ग्रुप बनाया है। अगर आप कोई भी व्हाट्सअप ग्रुप में ज्वाइन नहीं है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से आप एक व्हाट्सअप ग्रुप हमारा ज्वाइन कर सकते हैं। और साथ में आपके थर्ड सेमेस्टर के जो मैथ्स आते हैं वो सारे हमारे कोर्स के अंदर अवेलेबल है, हमारी एप्लीकेशन में जो कोर्स है उसमें अवेलेबल है। तो आप हमारी एप्लीकेशन Priyeshsir Vidhyapeeth, जिसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहां से डाउनलोड करके उसके स्टोर सेक्शन में जा करके आपकी पढ़ाई कर सकते हैं, जिसमें डेमो लेक्चर फ्री में अवेलेबल है। अब देखते हैं जो सर्कुलर था वो क्या था। हमने वेबसाइट से ही निकाला है। डिप्लोमा से डिग्री में एडमिशन लेने वाले जो स्टूडेंट है उनको प्रवेश कंफर्म करने के लिए क्या करना है, तो मैं इसमें थोड़ा नीचे जाता हूँ तो यहाँ पे क्या लिखा है हम थोड़ा पढ़ते हैं। પ્રવેશ વર્ષ 2022 ડિપ્લોમાથી ડિગ્રી એન્જિનિયરિંગ અભ્યાસક્રમમાં પ્રથમ રાઉન્ડની ફાળવણી આજ રોજ, मतलब 8 तारीख को फर्स्ट राउंड का रिजल्ट आया था। क्लियर। अब स्टूडेंट 8 तारीख से लेकर के 14 के बीच, मतलब 8/9 टू 14/9 के बीच टोकन फीस आप भर सकते हो जो ऑनलाइन भरनी है, और आपका एडमिशन कंफर्म करवा सकते हो। પ્રવેશ મેળવેલ ઉમેદવારોને જેને ટોકન ટ્યુશન ફી ભરીને પ્રવેશ કન્ફર્મ કરાવેલ છે તેવા વિદ્યાર્થીઓ પ્રવેશ મેળવેલ સંસ્થા ખાતે એડમિશન સ્લીપ સાથે REPORTING કરીને અભ્યાસ શરૂ કરવાની સલાહ આપવામાં આવે છે। मतलब आप जिस कॉलेज में मिला है वहां पे पहुंच जाइए, सारे ऑनलाइन में जो डॉक्यूमेंट्स आपने सबमिट करे थे वो सारे डॉक्यूमेंट्स आपको साथ में ले जाने हैं और वो सारे डॉक्यूमेंट के साथ आपकी एडमिशन स्लिप भी ले जानी है और कॉलेज जाके आपकी पढ़ाई शुरू कर देनी है। જે વિદ્યાર્થીઓ ટોકન ટ્યુશન ફી ભરીને પ્રવેશ કન્ફર્મ કરાવેલ હોય પરંતુ રીશફલિંગ રાઉન્ડમાં ભાગ લેવાની ઈચ્છા, मतलब अगर आपको राउंड 2 में जाना है, खास ध्यान में सुनना, राउंड 2 में नहीं जाना है तो शुरू कर दो पढ़ाई, लेकिन अगर आपको राउंड 2 में जाना है तो आपको अभी REPORTING करने के लिए जाने की जरूरत नहीं है। देखो क्लियरली लिखा है, आपने ऑनलाइन फीस भर दी, मतलब आपका REPORTING हो गया, मतलब आपका कंफर्म हो गया। अभी आपको राउंड 2 में जाना है तो कॉलेज पे REPORTING करवाने की जरूरत नहीं है। कॉलेज का REPORTING अगर ऑनलाइन भी है तो भी वो आपको करने की जरूरत नहीं है। ओनली एंड ओनली ACPC में आपने कंफर्म कर दिया, मतलब वो शीट आपकी कंफर्म हो गई, अब आप राउंड 2 में जा सकते हो। अगर राउंड 2 में नहीं जाना है इसी केस में जाइए कॉलेज, क्योंकि जब REPORTING करवाने जाओगे तो वो लोग आपके पास से एक्स्ट्रा फीस मांगेंगे, आपको डराएंगे, अलग अलग स्कैम करवाएंगे। मैंने ऑलरेडी स्कैम के वीडियो अपलोड की है, वो ऐसा बोलोगे फीस भर दो वरना ये शीट चली जाएगी, ये हो जाएगा, ऐसा कुछ होता नहीं है। लेकिन वो लोग आपको घबराएंगे, आप डराएंगे और आप डर भी जाओगे। क्लियर। तो इससे अच्छा है, बेटर है राउंड 2 में जाना है तो कॉलेज में जाइए ही नहीं, REPORTING भी ना करें। इस केस में आपको मेल भी आ सकते हैं, कॉल भी आ सकते हैं, लेकिन कुछ उनकी बात को माने नहीं, वो लोग आपसे झूठ बोलेंगे एडमिशन कंफर्म करवाने के लिए। तो आपको कुछ नहीं करना है, आपको उनकी कोई बात सुननी नहीं है, हाँ हाँ करते रहना है और राउंड 2 में चले जाना है। आप राउंड 2 में जाते हो, नहीं मिलता है तो राउंड 1 वाला आपको कंफर्म ही रहेगा, तब REPORTING करवा देना। राउंड 2 में जाते हो, राउंड 2 में कहीं और जगह पे मिलता है तो ही उस केस में राउंड 1 वाला आपका कैंसिल होगा और फिर आपको राउंड 2 में फीस तो अगर होगी तो भरनी है, यहाँ पे भरी है तो वापस नहीं भरनी होगी और फिर REPORTING करवा देना है। ठीक है। तो अभी REPORTING की जरूरत उनको ही है जिनको राउंड 2 में जाना है, जिनको राउंड 2 में नहीं जाना है, जिनको जाना है उनको REPORTING करने की जरूरत ऑनलाइन या ऑफलाइन कोई भी मोड में नहीं है। तो ये वीडियो सारे आपके D2D friends से सब में शेयर कर दीजिए ताकि उनको भी पता चले REPORTING करे कि ना करे। और REPORTING की डेट्स इन लोगों ने बोली है, ये जो 8 से लेकर के 14 की है उसी टाइम में आप REPORTING कर लो, उसी टाइम में कर लो अगर उसमें लेना ही है, उसके बाद REPORTING मत करना और आपकी पढ़ाई शुरू कर देनी है। तो वीडियो शेयर करें, चैनल पर नहीं तो Subscribe करें। मिलते हैं कोई न्यू अपडेट के साथ, till then bye, take care.